हेलो स्टुदेंट्स वेलकम टू वेल अकेडमी प्लस यहां पर पॉलिनोमियल चेप्टल को कंटिन्यू कर रहे हैं जिसमें फेक्टराइजेशन अभी तक देख लिया जिसमें कॉड्रेटिक पॉलिनोमियल को फेक्टराइज करते देखा था क्यों इसको फेक्टराइज करने का तरीक तरीका मैं आपको अलग話 आने वारा हो टेक्सबुक से ठीक है लेकिन इससे पहले फेक्टरायजिएशन फेक्त्राइज क्या है किस तरह से कोड़े इक पॉलिनोमिय्स को फेक्टराइज करते रहों वीडियो आप देखना बहुत तो description में दो वीडियो की link मिल जाएगी सबसे पहले remainder theorem देख लीजिए उसके बाद factorize देख लीजिए and then आप ये वीडियो देखना तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आपने bell icon में plus को subscribe नहीं किया तो फटाफट से अभी subscribe कर लीजिए और bell icon को press कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो का notification जो है वो regular link मिलता रहे और आपकी जो preparation है किसी भी chapter को लेके वो भी continue होती रहे यहां पर बात करते हैं तो first question को मैं solve करूंगा तो यहां पर first question है x cube minus 2x square minus x plus 2 अब यहां पर जो है यह cubic polynomial है तो cubic polynomial के always तीन zeros होंगे तीन zeros मतलब आपको जो factorization में 4x minus 1 3x minus 1 ऐसी दू ब्रैकेट मिलती थी ना यहां पर cubic में आपको तीन ब्रैकेट यहां पर और एक third bracket add होगी तो यहां पर अगर हम बात करें cubic में तो cubic में तीन ब्रैकेट आएगी मतलब तीन zeros आने वाले तो first zero को simple way में find करते हैं तो यहां पर क्या करना होगा आपको एक numbers suppose करने होंगे एक cubic में हमेशे याद रखना है एक cubic की method है आपको numbers suppose करने होंगे plus one फिर आएगा minus one plus two minus two plus three minus three and so on इस तरह से plus four minus four और one by one सारी values को इसमें put up करना है जैसे कि अगर मैं plus one की बात करूँ तो मुझे plus one को लेके यह x की जगह पे रखना है तो यहां पर अगर मैं plus one को x की जगह पे रखता हूँ तो one का q minus two one का square minus one and plus two तो मैंने हर जगह पे यहां पे one रखा हूँ है तो one फिर आएगा minus two minus one plus two now अगर आप देखो के तो minus one plus one cancel हो जाएगा और plus two minus two cancel हो जाएगा तो answer है is zero और generally cubic वाले जो आपके nine standard की books के sums होंगे और आपके level के sums में max to max minus two तक जाएगे या plus two तक जाएगे बस इस से ज़्यादा आगे तक आपको check नहीं करना होगा और यह जो check करने का काम है वो आपको rough pace पे करना है means आपको जो value जो है plus one minus one यह सारी values को one by one put up करना है जैसे कि जहां पर मैंने plus one को रखा तो answer zero आ गया जैसे ही answer zero आ जाता है आपको रुख जाना है क्योंकि आपको जो answer चाहे था वो मिल ग चेक करो फिर minus two से इस तरह से check करते जाओ यह काम rough work में करना है now यहां पे कौनसी value पे zero आया तो x की value one थी तो यहां पे क्या मिला यह जो है यह polynomial zero मिला तो यहां पे x equals to one क्या है यह x क्या है इसका factor है ठीक है और अगर मुझे इसको factor के form में अच्छे से लिखना हो तो हम इसक इस तरह से लिखेंगे x minus one लिखेंगे क्यों क्योंकि यह जो one है वो यहां पर आ जाएगा x की तरफ आ जाएगा तो क्या हो जाएगा x minus one हो जाएगा तो यहां पर क्या लिखेंगे x minus one is a factor of पी एक्स अब यह पी एक्स कौन सा है यह रहा यह पी एक्स है ठीक है x q minus two x पर minus x plus two मतब x minus one इसका एक फेक्टर है यानि कि first value मुझे मिल गई x minus one ठीक है ना अब मुझे बाकी की दो चाहिए तो दो कि निए टेक्स्बुक में बहुत अलग method दे हुए है लेकिन मेरे पास इ यह आप आरामसे लिख सकते हो वो तरीका कॉंस है कि यहां पर आपको division perform करना है किसका यह जो है x q 2 जो है उसका उसको divide करना किसके साथ तो यहां पए हम उसको divide करेंगे अपने ही factor के साथ जैसे कि x minus one है ना उसी के साथ मैं इसको divide करूंगा डिवाइड करते है और इसका क्या होगा कैसे आंसर आएगा अब भी पता चल जाएगा तो x-1 उसको डिवाइड करना है पूरे px को डिवाइड करना है x-1 के साथ तो x3 चाहिए तो यहाँ पर हम रखेंगे x2 x x3 x3 minus 1 x2 तो minus x2 और यहाँ पर sign change करेंगे मैंने इसलिए भूला था कि remainder theorem की वीडियो आप देख लीजे क्योंकि यही चीज़े आपको नहीं समझ में आएगी क्यों डिरेक्ली कर रहा हूं remainder theorem में अच्छे से explain कर दिया है यह division किस तरह से करते है अब यह cancel हो जाएगा minus 2x square plus x square तो आएगा minus x square फिर यहाँ पर minus x को नीचे रहेंगे plus 2 को लेंगे अब मुझे चाहिए minus x square मेरे पास x है तो minus और x तो x into minus x तो minus x square मिलेगा minus 1 into minus x तो plus x मिलेगा now sign change करते तो यह minus है तो plus यहाँ पर plus है तो minus यह cancel हो गया and then I have minus x और minus x तो minus 2x और plus 2 नीचे है अब यहाँ पर देखते है minus 2x और plus 2 तो अब इसको हम solve करेंगे तो मुझे क्या चाहिए minus 2x तो x into minus 2x तो x अब मुझे x है मेरे पास minus 2 चाहिए तो minus 2 simple multiply करूँगा तो x into minus 2 क्या होगा minus 2x होगा ठीक है और minus 1 into minus 2 तो plus 2 होगा now यहाँ पर remainder 100% 0 आएगा because हमने factor से इसको divide किया होगा है मतलब इसका factor है तो remainder इसका 0 ही आना है तो plus और यह minus तो यह cancel और यह cancel होगा है जबरदस्ती का cancel नहीं करना है आपका answer reality में यहाँ पर 0 आना ही चाहिए तो यह 0 आया तो अब यह divide करके मतलब क्या हुआ तो यहाँ पर अगर आप notice करोगे तो जो number जो quotient हमें मिला हुआ है जैसे कि यह जो quotient है क्या मिला हमें quotient x square minus x minus 2 यह जो quotient है वो क्या है quadratic polynomial है मतलब मैंने यह x cube वा इसको factorize मतलब इसके factor x minus 1 से divide किया तो मेरे पास कौन से time आती है यह time आती है तो अगर मैं चाहूँ तो मैं जो है यह factor को अच्छे लिख सकता हूँ like अगर मैं इसको question को अगे लिखता हूँ दियान से देखना x cube minus 2 x square minus x plus 2 अब इसको मैं अच्छे से लिखना हूँ मतलब इसको split करके तो एक है x minus 1 दूसरा term क्या है x square minus x minus 2 अब आपको होगे यह मैंने कैसे लिखा तो एक छोटा सा example बताता हूँ 4 divided by 2 अगर करते हूँ तो क्या आता है अच्छा एक काम करते है 6 divided by 2 करते है तो क्या आता है 2 3 is a 6 तो यहाँ पे 0 आया अब यह 6 आया कैसे यह 2 को और यह 3 को multiply किया तो आया न तो इसी तरह से इसको हमने divide के इसके साथ तो quotient यह आया तो यह दोनों का multiplication answer यह होगा तो यहाँ पे हमने यह दोनों को लिखा अब यह तो मेरे पास एक factor already है मतलब मेरा एक answer आ चुका है दूसरा answer कैसे आएगा तो हमें again quadratic factorization देखना होगा quadratic polynomial को factorize करना इसलिए वीडियो की starting में कहा था कि आपको factorize का जो इससे पहले वाला question है quadratic polynomial का वो देखना बढ़ेगा लोग इसको factorize करते है तो यहाँ पर x square के आगे कोई number नहीं है तो यह 1 है 1 into minus 2 तो minus 2 minus 2 का ऐसे factor का answer क्या है यह माइनस 1 से तो हम यह माइनस 1 तो minus 2 है उसका ऐसे multiple ढूंडने है जिनका answer plus minus से क्या आँए minus 1 minus 2 के समर्टिबर तो minus 2 के समल्टिबर जिसका answer minus 1 आया है तो मैं क्या करूँगा 2-1 क्या होगा 2 होता है 2-1 क्या होता है 1 होता है लेकिन मुझे चाहिए minus 1 तो मैं यहाँ पे 2-1 नहीं करूँगा क्या करूँगा 1-2 करूँगा तो क्या होगा minus 1 आएगा 1-2 minus 1 आता है अब 1 into minus 2 करेंगे तो 1 into 2 2 और यह plus है तो plus minus minus ठीक है किसी का नमबर के आके साइन नहीं हो तो उसको plus ही लेते हैं plus minus minus तो 1-2 क्या हैगा minus 1 और 1 into minus 2 क्या होगा minus 2 होगा ठीक है नम तो यहाँ पे मुझे इसको split करना पता चल गया कैसे split करना है मतलब मुझे plus 1 और minus 2 को रखना है तो simple है x square अपनी जगा पे रहेगा और यह term को हम दो parts में split करते है minus x को consequence एक तो है plus x और दूसरा है minus 2x और यहाँ पे minus 2 as it is तो अब अगर आप देखोगे 1 plus x minus 2x x minus 2x क्या होगा minus x होगा यह आपको ही मिलना चाहिए हमेशा तो यहाँ पे x minus 1 तो as it is अब यह 4 terms हो गई है तो मैं दो-दो के form में इसको रख देता हूँ तो अब मैं bracket सरा बढ़ी कर दूँगा तो यहाँ पे common क्या निकलेगा x और अंदर क्या रहेगा यहाँ पे x square में से x निकल गया तो x रहेगा यहाँ पे x निकल गया तो plus 1 और यहाँ पे minus है दोनों के पास और 2 भी है तो minus 2 को common निकलेगे और यहाँ पे minus 2 x में से minus 2 चला गया तो रहेगा x minus निकल गया तो अंदर आ जाएगा plus और 2 निकल गया तो अब हमारे पास बजेगा सिर्फ 1 तो अगर आप notice करो तो दोनों टर्म सेम हाई है that means हम सही जा रहा है नो final इसको हम solve करते है तो यहाँ पे आता है x minus 1 हमारा एक factor जो था वो plus x plus 1 जो है जो दू बार आ रहा है तो उसको हम एक ही बार लिखेंगे मतलब यह common लेने वाला यह part हुआ so x plus 1 लिखेंगे and then x and minus 2 यह दोनों को भी हम इस तरह से लिख देते है x minus 2 तो अगर आप देखो तो हमारे पास तीन zeros मिल गए एक था x minus 1 दूसरा मिला x plus 2 और उसके बाद मिलता है x minus 2 तो अगर नोटिस करो तो यहाँ पे क्यूभी के लिए आपको हमेशा 3 bracket मिलेगी और अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे क्यूभी के लिए आपको हमेशा 3 bracket मिलेगी process simple है मैंने एक sum solve किया हुआ है दूसरा sum आपको solve करना है तीसरा भी आपको करना है and we will go for fourth sum अभी हम solve करेंगे तो यहाँ पे second और third आप solve कीजिए आराम से हो जाएंगे को इटेंशन नहीं है value को one by one put up करना नहीं आता है तो समझ लो कहीं नहीं गलती हुई है तो चलिए आपके हम fourth sum को solve करते हैं अभ यहाँ पे fourth sum को solve करना है तो यहाँ पे question लिखेंगे 2y cube plus y square minus 2y minus 1 और इसी तरह से सबसे पहले मैं plus 1 put up करूंगा तो 2 into 1 का cube plus 1 square minus 2 into 1 minus 1 तो 2 plus 1 minus 2 minus 1 तो अगर देखो तो 2 cancel और यह cancel answer 0 आ गया जनरली answer first में आ जाएगा नहीं आता है तो minus 1 से try कीजिए ऐसा कोई नहीं है मैंने कोई देखके नहीं किया हुआ है मुझे ऐसा लगा कि कोई और factor होगा लेकिन unfortunately मुझे first में answer में आनसर में रहा है so आपको शायद second third में थोड़ा struggle करना पड़े थोड़ा आगे तक तो कोई बात नहीं थोड़ा बात देख लेना अगीन इसका answer x equals to 1 पे आ गया तो factor क्या होगा x minus 1 ही होगा क्योंकि यहाँ पे जो 1 है उसको में यहाँ पे ले लेंगे now suppose अगर आपका answer x equals to minus 1 पे आता है मतलब minus 1 पे 0 होता है तो आपका factor क्या होगा minus 1 यहाँ पे आएगा तो plus 1 हो जाएगा तो आपका factor x plus 1 होगा ठीक है तो अब क्या करेंगे यही polynomial को divide करते है now यहाँ पे मैंने इसको x में consider किया हुआ है जबकि polynomial हमारा y में दिया हुआ है so यहाँ पे अगर y दिया हुआ है तो मैं यहाँ पे y के form में ही लिखूंगा यहाँ पे y equals to 1 लोगा और यहाँ पे factor क्या होगा y-1 होगा वो तो आपको समझाने के लिए मैंने लिया लेकिन अगर यहाँ पे मुझे भी अभी पता चला कि polynomial y के form में है मतलब यहाँ पे p of y है तो y-1 is the factor of p of y ठीक है तो यहाँ पे y को variable लिया हुआ है यह basic सी mistake है लोग x के form में लेके solve करना शुरू कर जाते है and then गलत कर देते है so यहाँ पे y-1 factor है तो y-1 से divide करेंगे किसको तो यहाँ पे 2y cube plus y square minus 2y minus 1 अब y अब मुझे 2y cube चाहिए मेरे पास सिर्फ y है तो मैं 2y square को लोंगा y into 2y square तो 2y cube मिलेगा minus 1 into 2y square तो minus 2y square and then sign change करेंगे तो यहाँ पे cancel out हो जाएगा y square plus 2y square 3y square होगा minus 2y and minus 1 इसको हम नीचे carry कर लेंगे 3y square जाएगे अब मेरे पास y है तो मैं लोंगा 3y लोंगा क्योंके y into 3y क्या होगा 3y square होगा minus 1 into plus 3y तो minus 3y होगा and then sign change करेंगे तो we will get minus 2y plus 3y क्या होगा y minus 2 plus 3 क्या होगा 1 तो यहाँ पे यह अगर समझ में नहीं है तो minus y plus 3y तो यहाँ पे यह ऐसे जो minus plus होते हैं variable के अगर नहीं समझ में आते हैं तो एक अच्छी से trick बताता हूँ आपको कि अगर suppose मेरा नाम अब्दुल है तो minus minus plus को अभी छोड़ो 2 अब्दुल plus 3 अब्दुल क्या होगा 5 अब्दुल होगा ठीक है यहाँ पे अब्दुल का जो y और y जो है उसका square नहीं होगा यह y अपनी जगह पे ही रहने वाला है सिर्फ minus 2 plus 3 क्या होता है minus 2 plus 3 क्या होता है 1 होता है और y अपनी जगह पे तो 1 y को हम क्या लिखेंगे y लिखेंगे तो ऐसे में confuse मत हो ना तो यह क्या है y and then minus 1 नीचे आजाता है now y चाहिए मेरे पास y है तो मैं क्या करूंगा plus 1 y into plus 1 y minus 1 into plus 1 to minus 1 now इसको sign change करते हैं तो 0 आएगा हर बार आपका 0 आना ही चाहिए that is compulsory क्योंकि हम factor से divide कर रहे है ठीक है न so now अब आगे हम solve करते हैं इसको तो हमें क्या मेरा quotient 2y square plus 3y plus 1 तो इसको मैं अगेन यहाँ पे लिखता हूँ तो इसको मैं कैसे लिखूंगा यह polynomial को हमने split किया हुआ है दो terms में एक हमें factor मिल गया है क्या है तो एक factor हमें मिल गया है y minus 1 तो यहाँ पे y minus 1 लिखेंगे और बाकी का जो quotient है उसको और split करेंगे using factorization चीक है न अब यह quadratic polynomial मिला 2y square plus 3y plus 1 अब यह x के formula नहीं है तो थोड़ा बहुत confusion जैसा होता होगा तो मुझे क्या करना है 2 into 1 plus 2 है और यहाँ पे क्या है 3 तो वो plus 3 है मनलब 2 के ऐसे multiples 2 के ऐसे multiples जिसका plus minus कर रहे तो plus से आना चाहिए तो मेरे पास क्या है 2 1 जा 2 और मैं अच्छे से जानता हूँ कि 2 plus 1 क्या होता है 3 होता है तो यहाँ पे 2 plus 1 3 होता है और मुझे भी plus 3 ही चाहिए तो मैं चेक करूँगा 2 into 1 क्या होगा 2 होगा और मुझे plus 2 ही चाहिए 2 into plus 1 2 plus 2 ही चाहिए और 2 plus 1 3 मिलेगा तो मैं इसको consider करते होगा middle term को split करूँगा तो यहाँ पे आता है 2y square plus 3y com split करेंगे क्या हैगा 2y plus y 1y नहीं लिखेंगे y लिखेंगे plus 1 now 3 terms थी again 4 हो गई तो अब pair बना लेंगे तो सबसे पहले common निकालते हैं तो क्या होता है यहाँ पे 2y common निकलेगा तो अंदर क्या रहेगा इसको मैं बड़ी bracket बना लेता हूँ 2y common निकलेगा यह दोनों में से तो यहाँ पे रहेगा first में रहेगा y फिर आएगा plus और 2y निकल जाएगा तो 1 ठीक है और यह हम इसको small bracket रख देते है and then plus अब यहाँ पे y plus पर हमने कुछ common नहीं निकल रहा है तो यहाँ पे रहेगा 1 और y plus 1 as this अगर आप notice करोगे तो दोनों सेम bracket आएगे मतलब हम सही जा रहे है so आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे y minus 1 फिर आता है y plus 1 and then आता है 2y plus 1 2y plus 1 तो मेरे पास तीन आंसर मिले y minus 1 और y plus 1 और उसके बाद आता है 2y plus 1 तो यह मेरे तीन आंसर है cubic polynomial दे तीन bracket से मिलेगी हर बार compulsory है क्योंकि यहाँ पे इसका जो maximum power 3 है तो इसके तीन zeros होंगे मतलब तीन ऐसी values होगी जिससे यह polynomial जीरो हो जाता होगा इसी को हम बोलते है ठीक है ना तो second और third आप solve करोगे उमीद है मुझे and then अगर आपको वीडियो again समझ में आई है तो मुझे comment section में बताओ कि वीडियो कैसी दे आप कि इस topic पे जाते हो और अगर आपको इसमें इसा लगता है कि और examples की जरूरत है तो मैं कोशिश करूँगा आप लोग के लिए और भी वीडियो बनाने की तो आप मुझे comment section में जरूर बताना वीडियो कैसी लगी आपको समझ में आया नहीं आया क्योंकि ये सारी चीज़े मुझे पता है थोड़ी बहुत difficult है आपके level पे लेकिन मेरी बात मानो तो और practice करोगे ये समस्की तो आप for sure बहुत अच्छे से perform कर लोगे textbook से different method है मेरी लेकिन बहुत easy है मैं मानता हूँ आपने अगर आगे कर लिया है तो ये method textbook की दीवी method से काफी easy होगी और ये सही है So I hope आपको वीडियो समझ में आ गई है कुछ भी ओप मुझे comment section में बताना वीडियो पसंद आई तो आपने दोस्तों के साथ share कर दो जिनको ये topic नहीं आता है और अगर आपने like नहीं किया तो like कर दो subscribe कर लो मिलते हैं नेक्स डूडियो में तब तक के लिए goodbye and take care